हेलो एवरीवन, जय Hind। Welcome to your YouTube channel The Concept. आज हमारे पास बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट टॉपिक है Eat Right India Movement, जिसकी टैगलाइन है सही भोजन बेहतर जीवन। काफ़ी इम्पॉर्टेंट टॉपिक है ये आपके एग्ज़ाम के पर्सपेक्टिव बेस से, और ऐसे भी जनरल हमारी लाइफ में भी काफ़ी इम्पोर्टेंस है इस टॉपिक की। चलिए जानते हैं हाल ही में ये टॉपिक क्यों न्यूज़ में है, कब इसको शुरू किया गया था और क्या इसके फीचर्स हैं। शुरू करते हैं Eat Right Movement के बारे में। रिसेंटली ये टॉपिक आपका न्यूज़ में है, क्यों? हेल्थ मिनिस्ट्री और Ministry of Housing and Urban Affairs ने राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों से गुहार लगाई है कि Eat Right Movement को प्रमोट करें अपने रिस्पेक्टिव States और U.Ts में। अब ऐसा क्या है इस मूवमेंट में, चलिए जानते हैं। Eat Right India Movement, इसको लॉन्च किया था FSSAI, Food Safety and Standard Authority of India के द्वारा 2018 में। इस मूवमेंट के अंतर्गत एक बड़े लार्ज स्केल पे एफर्ट्स किए जा रहे हैं कि जो भी भारत का फूड सिस्टम है उसको कन्वर्ट किया जाए एक safer और हेल्दियर ईटिंग हैबिट में। और ये सब हो सकता है जब कंज्यूमर के अंतर्गत उन्हें अवेयर किया जाएगा एक eating safe and nutrition food provide करके। अगर कंज्यूमर को एक स्वस्थ और पोषणता से भरा हुआ खाना मिलेगा तो वो देश के लिए भी एक अच्छी चीज़ है। ये एक तरह का मूवमेंट है जो बेसिकली तीन पिलर्स पे डिपेंड करता है: eat healthy, eat safe, eat sustainably. ये तीन इसके पिलर्स हैं जिसके बेस पे ये आपका मूवमेंट चल रहा है 2018 से टिल डेट तक। फीचर्स चलिए जानते हैं Eat Right Movement के क्या फीचर्स हैं। तो पहला फीचर है ईट लोकल एंड सीजनल। इसमें यह बोला गया है कि लोकल और सीजनल फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, इन प्रोडक्ट्स को आप अडॉप्ट करें जो आपकी हेल्थ के लिए एक फ़ायदेमंद रहेंगे। दूसरा फीचर है ईट मोर प्लांट्स। जितने ज़्यादा से ज़्यादा आप हरे पत्तेदार सब्जियां खाएंगे, प्लांट्स खाएंगे, वो आपकी बॉडी के लिए भी अच्छा रहेगा, क्योंकि इन प्लांट्स में आपको न्यूट्रिशंस भी काफ़ी अच्छे अमाउंट में मिलेंगे जो कि बॉडी की और मेंटल की ग्रोथ के लिए सही साबित है। तीसरा फीचर है reduce food high in fat, salt and sugar. ऐसे खाना को अवॉइड करें जिनमें फैट्स ज़्यादा हो, सॉल्ट ज़्यादा हो और शुगर ज़्यादा हो। जैसे हम देखते हैं आजकल बहुत सारे पेशेंट मिलेंगे आपको डायबिटीज़ के, फैट्स के, तो इन सब प्रोडक्ट्स को अवॉइड करेंगे, ऐसे फूड्स को अवॉइड करेंगे तो ये स्वास्थ्य के लिए फ़ायदेमंद रहेगा।
फोर्थ फीचर है मॉडरेट मीट कंजम्पशन। जो लोग नॉन वेजिटेरियन हैं उनसे यही उम्मीद की जा सकती है कि वो कम लेवल पे मीट की कंज्यूम करें। अगर वो मीट की कंजम्पशन कम करेंगे तो बहुत सारी बीमारियाँ उनसे अवॉइड रहेंगी। जैसे कि हम जानते हैं बहुत सारी बीमारियाँ हमारी नॉन वेजिटेबल प्रोडक्ट से ही निकलती हैं, तो इनको अवॉइड करके आप अपनी सेहत को एक अच्छे लेवल पे लेके जा सकते हैं। फिफ्थ फीचर है रिड्यूस फूड वेस्टेज। ज़्यादा से ज़्यादा खाना को वेस्ट ना किया जाए, जिससे क्या होगा, जिन लोगों की जितनी रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से खाना लेंगे तो फूड की वेस्टेज नहीं होगी और ज़रूरतमंद लोगों का पेट भर जाएगा। तो ये थे features eat right India movement के। चलिए जानते हैं Eat Right Campus क्या है। इसी मूवमेंट के अंतर्गत एक छोटी सी स्कीम चलाई गई है जिसको नाम दिया गया है Eat Right Campus. इस स्कीम के अंतर्गत अलग-अलग कैंपस में इस चीज़ को प्रमोट किया जाता है कि आप सही तरीके से अच्छा खाना खाएं और अच्छी सेहत बनाएं और जो आपको एक अच्छे न्यूट्रिशन भी प्रोवाइड करें। ये भी initiative food safety and standard authority of India के द्वारा ही किया गया। इसमें मकसद रखा गया प्रमोट करेंगे safe, healthy and sustainable food. और किन कैंपस में, जैसे स्कूल के कैंपस में, यूनिवर्सिटीज़ के कैंपस में, कॉलेज कैंपस में, जहाँ पे वर्क प्लेसेस है वहाँ में, हॉस्पिटल्स में, टी इस्टेट्स आदि इत्यादि जगहों पे या सिंपल बोले कैंपस में इस मूवमेंट की प्रमोशन की जाएगी। तो इस मूवमेंट का भी मुख्य उद्देश्य क्या है, improve the health of people, लोगों की हेल्थ को इम्प्रूव करना और सोशो और इकोनॉमिक बेसिस पे उनको डेवलप बनाना। क्योंकि जिस देश की जनता स्वस्थ रहेगी वो देश ऑलरेडी ही स्वस्थ होगा। तो देश की ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए देश की जनता का स्वस्थ होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। चलिए जानते हैं FSSAI, जिसका फुल फॉर्म है food safety and standard authority of India. इसकी एस्टेब्लिशमेंट की गई थी 2006 में food safety and standard authority act के अंतर्गत। It means ये एक रेगुलेटरी बॉडी है, रेगुलेटरी और स्टैट्यूटरी बॉडी है। ये वर्क करती है आपके ministry of health and welfare के अंतर्गत। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पेपर में भी पूछा जा सकता है। इसका बेसिक मुख्य उद्देश्य है जो भी फूड आइटम्स और जो भी फूड के प्रोडक्ट्स मार्केट में चल रहे हैं उनके मैन्युफैक्चरिंग पे नज़र रखना, स्टोरेज पे, डिस्ट्रीब्यूशन और सेल और इंपोर्ट पे। क्या देश की जनता को एक अच्छे लेवल पे खाना मिल रहा है, न्यूट्रिशंस की कमी तो नहीं आ रही, या फिर कोई और प्रॉब्लम्स उस प्रोडक्ट से नहीं है। इसका हेडक्वार्टर मिलेगा आपको न्यू दिल्ली में, और जो भी इसका चेयरपर्सन और सीईओ, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर होता है, उसको अपॉइंट किया जाता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंतर्गत।
तो इस तरह से ये हमारे पास टॉपिक था Eat Right Movement. बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये पेपर के पर्सपेक्टिव से और जनरल हमारी लाइफ में भी इस टॉपिक की काफ़ी इंपॉर्टेंस है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी होगी, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और आपके अपने चैनल The Concept को सब्सक्राइब करें। Thank you everyone, जय हिंद।